प्यारे बच्चों, नमस्कार। आज हम अपनी एट्थ क्लास इंग्लिश वर्कबुक और जिसकी हमारी यूनिट फोर्थ जो हमारा लिंक लेसन है, Bepin Choudhury Lapse of Memory, इसको जो हम हल करेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले हम देखते हैं एक ये कॉम्प्रिहेंशन दिया गया है, इसको हम ध्यान से जो है पढ़ते हैं। Read the passage and answer the following questions. इसको पैराग्राफ को हम ध्यान से पढ़ते हैं और जो नीचे दिए गए जो प्रश्न होंगे उनके हम जो है जवाब देंगे। द एलिफेंट हु फॉरगॉट, एक हाथी जो भूल जाता है, इसको हम देखते हैं। Appu was an adorable baby elephant, but there was one thing about him. एक अनोखा एक जो हाथी है का बच्चा है जो भूल जाता है। ही फॉरगॉट, वो भूल जाता है। He forgot that day, what day it was, की कौन सा दिन था। He forget to do his homework, अपना घर कार्य भी भूल जाता है वो। He forgot to wish his teacher good morning, teacher को गुड मॉर्निंग कहना भूल जाता है। Even forget to kiss his mother good night, और अपनी माता को भी जो है गुड नाइट कहना भी उसको भूल जाता है। भुलक्कड़ है हाथी का बच्चा। An elephant never forgot darling, his mother said. उसकी माँ ने कहा कि हाथी कभी जो भूलता नहीं है। वेयरली वन डे, लेकिन एक दिन क्या होता है, when she got him ready for the school picnic, वो स्कूल की पिकनिक के लिए जो है, जो है तैयार हुआ। बनानास आर येलो, जो केले हैं वो पीले हैं, इन कलर रंग में, नॉट पिंक गुलाबी नहीं है। कैंडीज आर पिंक, कैंडीज जो पिंक है, and are bad for your teeth, और तुम्हारे दांतों के लिए अच्छी भी नहीं है, खराब है। बनानास आर गुड, केले अच्छे हैं, फॉर यू तुम्हारे लिए। And elephant are suppose to trumpet, और जो हाथी है वो चिंघाड़ते हैं, नॉट बार्क की वो भूखते नहीं है। Now will you remember that, अब तुम ये याद रखोगे। कीप ट्राइंग सन, बेटे तुम जो है ये याद रखना है तुम्हें। सैड पापा एलिफेंट, उसके जो है पापा जो एलिफेंट है उसने उसको जो कहा। And don't Let anyone get you down. Appu started for picnic from school. Appu जो अपनी पिकनिक के लिए स्कूल से वो रवाना हो जाता है। हियरिंग ए थंडरबोल्ट, एक वो जो है थंडरबोल्ट की एक गर्जना सुनता है। ऑल बेबी एनिमल, सारे के जो सारे जो जानवर हैं, रैन here and there, वो यहाँ वहाँ भाग जाते हैं। Appu was not found anywhere, Appu कहीं भी जो है नहीं मिलता है। बाय the teacher, teacher को वो कहीं नहीं मिल जाता है, कहीं नहीं मिलता, वो गायब हो जाता है। Appu fell into the hole, वो एक जो है होल में गिर जाता है। And he was crying for help, और वो सहायता के लिए चिल्लाने लगता है। ही रिमेंबर्ड एलिफेंट ट्रम्पटेड, और वो याद करता है हाथियों की चिंगाड़ को जो है वो आ, याद करने लगता है। I remembered he shouted, और वो चिल्लाया, याद किया उसने और वो चिल्लाया। एलिफेंट ट्रम्प्ट की हाथी तो चिंगाड़ते हैं। And raising his pointed little trunk, और अपनी जो छोटी सूंड है उससे उसने जो है रेजिंग उठाई। He trumpeted away loud and clear, वो फिर जो है उसने जो है चिंगाड़ना शुरू किया और तेज आवाज में। हियरिंग his trumpet, और उसकी चिंगाड़ सुनकर के his teacher helped him, उसके जो अध्यापकों ने उसकी जो सहायता करी। To get out the hole, वहाँ से जो है बाहर निकालने के लिए, उस बिल से, उस जो हॉल से बाहर निकालने के लिए। वेरी हैड फॉलन, जहाँ वो गिर गया था। आफ्टर that day, उस दिन से Appu never ever forget his call, और अब उसके दिन से बाद जो है अप्पू कभी भी जो है अपनी जो है कॉल को करना जो है वो नहीं भूला है। अब बच्चों इसके नीचे जो कुछ प्रश्न दिए गए हैं, पैराग्राफ को हमने जो है दो बार ध्यान से पढ़ना है, फिर जो नीचे दिए गए प्रश्न है वो हम पढ़ते हैं। आ, पहला प्रश्न इसमें हमारा दिया गया है कि what was the one thing about Appu. Appu के बारे में ऐसी कौन सी क्या बात है, अप्पू के बारे में क्या है कि वो हर चीज़ जो भूल जाता है, तो ही फॉरगेट एवरीथिंग, ही फॉरगेट, वो भूल जाता है। ये इसका जवाब हम ये लिखेंगे। दूसरा प्रश्न रीड करते हैं। दूसरे प्रश्न में कहा है कि what did Appu mother tell him about banana and candies. Appu की माँ ने बनाना और कैंडीज के बारे में क्या बताया था? तो हमने पैराग्राफ ऊपर पढ़ा था, उसने उसकी माँ ने उसे बताया था कि जो बनाना है, banana are red, banana are yellow, कि जो केले हैं वो पीले हैं इन कलर रंग में, एंड कैंडीज आर पिंक, और जो कैंडीज है वो जो है पिंक कलर की है, उसकी माँ ने उसको ऐसा बताया था। तीसरा क्वेश्चन हम देखते हैं, how did Appu came out from the hole. Hole से जो है अप्पू बाहर कैसे आया? तो उसने चिंगाड़ना शुरू कर दिया था और उसके अध्यापकों ने उसकी जो है चिंगाड़ की आवाज़ को सुनी और उसको जो है बाहर निकाला। ही ट्रम्पटेड, उसने चिंगाड़ा, and his teachers helped him to get out the hole. He trumpeted, उसने चिंग, वह चिंगाड़ा, एंड his teacher और उसके अध्यापकों ने हेल्प्ड हिम, उसकी सहायता करी, to get out of the hole, वहां से जो है हॉल से बाहर निकालने में उसके अध्यापकों ने सहायता की।
चौथा प्रश्न हम देखते हैं कि why did the baby animals run here and there जो छोटे जो जानवर थे वो इधर यहाँ और वहाँ क्यों भागे थे? They run hearing a thunderbolt वो उन्होंने जो एक गर्जना की आवाज़ को सुन करके वो इधर उधर जो है भागे थे। इस प्रकार से हमारा इसका जो है आंसर यह होगा। नेक्स्ट पेज में हम जो देखते हैं वर्किंग विद लैंग्वेज के अंदर जो ग्रामर पोर्शन है, इसके अंदर हम देखते हैं प्लूरल यानी बहुवचन। एग्जाम्पल दिया गया है बुक सेल्फ ये सिंगुलर है एंड बुक सेल्व्स ये प्लूरल हो गया। यानी एक चीज़ को संबोध करने वाला वो सिंगुलर है, एक वचन है, और एक से ज़्यादा का जो ज्ञान कराए, बोध कराए, वो प्लूरल होता है। Give the plural of the following words इनके जो कुछ शब्द दिए गए हैं, इनके हमें प्लूरल बनाने हैं। लीफ एक पत्ती होती है, लीफ बोलेंगे। अगर इसको प्लूरल बनाना है, बहुवचन में बनाना है तो leaves L E A V E S leaves bench एक बेंच है, एक से ज़्यादा हो benches B E N C H E S lady एक औरत है ladies L A D I E S Y हट करके आई ई एस लगा है। वुल्फ भेड़िया, एक से ज़्यादा हो तो W O L V E S wolves sheep भेड़ है, और एक से ज़्यादा हो तो अभी शिप ही कहेंगे काउंटिंग में ज़्यादा हो सकता है ये फाइव शिप सिक्स शिप्स लेकिन इसका जो है सिंगुलर और प्लूरल सेम है। Tooth teeth T double E T H tooth एक दांत है, एक से ज़्यादा हो टीथ आर्मी आर्मीज वाई हट करके आई ई एस लगा है प्लूरल्स आर्मी का बनाएँगे तो आर्मीज साइक्लिस्ट साइक्लिस्ट सिस्ट नाइफ चाकू knives K N I V E S man man एक आदमी है, एक से ज़्यादा हो man fish fish child children इस प्रकार से ये हमारे जो है सिंगुलर एक वचन से बहुवचन बनाए हैं। आगे हम इसके अंदर देखते हैं कलेक्टिव नाउन्स समूहवाचक संज्ञा। ए हर्ड ऑफ़ काउज यानी एक गायों का झुंड, हर्ड होता है झुंड, समूह। Here herd refer to a group of cows यहाँ जो हर्ड शब्द है, ये जो डार्क रंग में दिया गया हर्ड, इसका मतलब है गायों का समूह। Herd is a collective noun herd यहाँ पर एक समूहवाचक नाउन है, समूहवाचक संज्ञा है, कलेक्टिव नाउन बोलते हैं। कई चीज़ों का एक समूह, एक जैसी चीज़ों का समूह है, उसको हम जो है कलेक्टिव नाउन के अंदर ये आती है। कुछ एग्जाम्पल जो हम नीचे देखते हैं। कुछ यहाँ वर्ड दिए गए हैं और उनको मिलान करना है। Match the collective noun with appropriate noun. यहाँ कुछ कलेक्टिव नाउन्स के दिए गए हैं और उनको सही शब्द से, सही नाउन से उनको मिलान करना है।
पहला हम देखते हैं कलेक्टिव नाउन में ए स्वाम ऑफ, यानी मधुमक्खियों के छत्ते को, बीज को, ये हो गया इसके अंदर बीज, पहले का बीज, यानी बहुत सारी जो मधुमक्खियां होती है उनके झुंड को, वो उनको जो है ए स्वाम ऑफ हम बोलेंगे। ए को हम बीज के साथ मिलान करेंगे। दूसरा है a murder of, a murder of cows के साथ मिलान करेंगे। ए लीटर ऑफ पप्पीज। चौथा है ए पैक ऑफ वुल्व्स, भेड़ियों के समूह को हम जो है पैक ऑफ कहेंगे। ए क्वायर ऑफ सिंगर्स, यानी जो संगीतकार होते हैं, बजाने वाले होते हैं, तुरही बजाने वाले को समूह को हम ए क्वायर ऑफ कहेंगे। ए बंच ऑफ, यानी एक कीज, चाबियों के गुच्छे को हम जो है बंच ऑफ कहेंगे। ए फ्लीट ऑफ शिप, यानी जो पानी की जहाजें हैं, समुद्री जहाजें हैं, उनके बेड़े को हम ए फ्लीट ऑफ, कई जहाजों के समूह को फ्लीट ऑफ कहेंगे। ए प्राइड ऑफ लॉयंस, लायनों के समूह को, शेर के समूह को प्राइड ऑफ कहेंगे। ए टीम ऑफ प्लेयर्स, खिलाड़ियों के, कई खिलाड़ियों के समूह को हम टीम कहेंगे। ए फ्लॉक ऑफ शिप, भेड़ों के झुंड को हम जो है फ्लॉक कहेंगे। नेक्स्ट पेज के अंदर देखते हैं। Today at Kalichand's, Bipin Babu had the feeling that someone was observing him from the close quarters. Here was observing is the past continuous form of the verb. इस पैराग्राफ के अंदर, इस कुछ लाइनों के अंदर जो है वाज ऑब्जर्विंग जो है डार्क रंग के अंदर दिया गया है, ये पास्ट कंटिन्यूअस है वर्ब की जो है फॉर्म ऑफ वर्ब ऑब्जर्व की ये जो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस बनाया गया है इसके अंदर। तो हमें आगे use the past continuous tense of the verb, past continuous tense की वर्ब का इस्तेमाल करना है ब्रैकेट के अंदर जो कुछ दिए गए हैं आगे सेंटेंसेस के अंदर, एंड कंप्लीट द सेंटेंसेस, और इन वाक्यों को पूरा करना है। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की वर्ब का प्रयोग करते हुए हमें इन वाक्यों को पूरा करना है वन बाय वन। सबसे पहले हम पहला वाक्य देखते हैं।
Ali and Amina Scrabble when Varun called play. अब प्ले का पास्ट कंटिन्यूस टेंस में हम पास्ट कंटिन्यूस टेंस में वाज वर्ब का इस्तेमाल करते हैं और वर्ब की पहली फॉर्म के साथ आईएनजी भी लगाते हैं। वाज वर्ब का प्रयोग हम सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग करते हैं। अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर एक वचन में है तो वाज का प्रयोग करेंगे, अगर एक से ज्यादा है तो वर का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ देखिए अली एंड अमीना एक से ज्यादा है तो यहाँ वर का प्रयोग करेंगे, वार, और प्ले के साथ आईएनजी फॉर्म लगाएँगे तो वर प्लेइंग। तो ये पास्ट कंटिन्यूस टेंस में हो गया वाज वर्ब का प्रयोग और जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। तो Ali and Amina were playing Scrabble when Varun called. दूसरा सेंटेंस देखते हैं, I dash to music so I did not hear the door bell. Listen, listen तो लिसन से लिसनिंग बनाएँगे, पास्ट कंटिन्यूस में है तो I was listening, I was listening हम जो है इसके अंदर कर देंगे, I was listening. तीसरा देखेंगे, Ravi, Ravi's aunt arrived from Patna last night while he sleep. Sleep से वाइल ही, ही एक वचन है तो वाज स्लीपिंग लगा देंगे, वाज स्लीपिंग इसके अंदर हम भरेंगे खाली जगह में। Ravi's aunt arrived from Patna last night while he was sleeping. चौथा देखेंगे, ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर सिंगुलर है तो वाज लगाएँगे और वेट है तो वेटिंग कर देंगे। Grandfathers was waiting for us when we got off the train. पांचवा देखिए, अनीता सिंगुलर है, dash a letter when he phone, when the phone rang. Write, write की बनानी है हमें, राइट की वर्ब है, इसका पास्ट कंटिन्यूस टेंस में प्रयोग करना है। अनीता सिंगुलर है तो Anita was writing a letter when the phone rang. Anita एक पत्र लिख रही थी जब फोन की घंटी बजी। किरण, किरण सिंगुलर है तो वाज आएगा, पक्का है। वॉच है तो वाचिंग लगाएँगे। Kiran was watching a film on TV when lights went off. Kiran जो है, एक फिल्म देख रही थी टीवी के ऊपर जब जो लाइट जो है चली गई, तो किरण वाज वॉचिंग लगाएँगे, वाज वॉचिंग। मनप्रीत सिंगुलर है तो एक वाज आएगा पास्ट कंटिन्यूस टेंस के अंदर। Manpreet was reading the newspaper when his father called him. तो रीड की यहाँ फॉर्म पास्ट कंटिन्यूस में मनप्रीत सिंगुलर है तो वाज लगाएँगे, वाज रीडिंग लगा देंगे। Manpreet was reading the newspaper when his father called him. इस प्रकार से बच्चों ये पास्ट कंटिन्यूस टेंस के जो है कुछ सेंटेंसेस है, हमें इनको फिलअप करना है। नेक्स्ट आगे देखते हैं।
Fill in the blanks with the past continuous form of uh, the verb in boxes. कुछ uh, जो है वर्ड दिए गए हैं। हा verb shine squeak bark blare ये कुछ वर्ब हैं और इनको हमें पास्ट कंटिन्यूस टेंस के अकॉर्डिंग इन लाइनों में आगे जो है फिलअप करना है। ये वर्ब दिए गए हैं। हैव होना साइन चमकना स्क्विक जो है एक आवाज़ है ये बार्क भौंकना ब्लेयर जो है आ, ये आवाज़ें हैं और इनको जो है हम जो है भरेंगे। अपने जो कुछ आगे जो लाइनें दी गई हैं इनको हम जो है इसमें जो है भरते हैं। Last night I could not sleep at all जो है पिछली रात में सही ढंग से सो नहीं सका। There was so much happening बहुत कुछ घटा। The mice यानी चूहे वर स्क्विकिंग यानी चूहे जो है वो आवाज़ें कर रहे थे काफ़ी चूहों की आवाज़ों को स्क्वीकिंग कहेंगे। And the dogs were barking और कुत्ते जो भौंक रहे थे। The people next door were having a party party कर रहे थे। Their music system was blaring और म्यूज़िक सिस्टम जो है वहाँ पर जो है म्यूज़िक सिस्टम भी जो है ब्लेयरिंग कर रहा था, आवाज़ कर रहा था। ऑल नाइट पूरी रात जो है म्यूज़िक सिस्टम भी वहाँ। The window open and moon was shining on my face moon was shining on my face और जो चंद्रमा था वो मेरे चेहरे पर जो है वो वो चमक रहा था। तो यहाँ देखिए last night I could not sleep at all पिछली रात में सो नहीं इसका there was so much happening बहुत कुछ घटा। The mice mice एक से ज़्यादा है तो वर लगाएँगे यहाँ स्क्विक लगाएँगे, चूहों की आवाज़ के साथ हम स्क्विकिंग लगाएँगे तो वहाँ मर वर आएगा, वर स्क्वीकिंग एक से ज़्यादा है तो वर स्क्वीकिंग आना यहाँ लाजमी है। एंड the dogs और कुत्ते हैं, कुत्ते हमें पता है भौंकते हैं तो डॉग्स हैं तो एक से ज़्यादा है तो वर बार्किंग यहाँ वर बार्किंग हम जो है फिलअप इसके अंदर जो है करेंगे। The people next door people एक से ज़्यादा हैं, एक से ज़्यादा जो होते हैं व्यक्तियों की संख्या पीपल्स यानी लोग हैं तो यह वर लगाएँगे। पार्टी यानी वो एक पार्टी रख रहे थे नेक्स्ट डोर अपने अगले अगले ही दरवाजे पर। The music system music system से सब संबंधित ब्लेयर है तो music system was blaring all night. The window was open खिड़कियाँ खुली थी एंड मून वाज मून चंद्रमा है, पता है हमें शाइनिंग चमकता है तो मून वाज सिंगुलर है was shining on my face चंद्रमा जो है मेरे चेहरे पर जो है वो चमक रहा था। इस प्रकार से इन में ये कुछ वर्ब्स दिए गए हैं बॉक्सेस के अंदर, इनको हमें इन लाइनों के अंदर जो है फिलअप इस प्रकार से हमें करना है। नाउ आगे नेक्स्ट हम देखते हैं।
Vocabulary, given below are some verbs, कुछ वर्ब्स दिए गए हैं। मेक नाउन, इनकी हमें नाउन बनानी है। कैसे? By adding appropriate suffix, suffix जोड़ करके, सुफिक्स यानी जो किसी वर्ड के पीछे लगता है वो हम सुफिक्स कहेंगे। प्रीफिक्स होता है जो वर्ड के, जो है आगे लगता है, और ये हमारा जो वर्ड के पीछे लगता है, तो वर्ड के पीछे लगाना है हमें और एक नाउन बनानी है हमें। वर्ब है, वर्ब के पीछे हमें एक वर्ड लगाना है, उसको सुफिक्स बोलेंगे, और एक हमें नाउन बनानी है इस प्रकार से। फॉर एग्जांपल एक दिया गया है आर्ग्यू, इसके पीछे आर्ग्यू हमारी वर्ब है, मेंट हमने सुफिक्स लगा दिया तो हमारा एक नाउन बन गई आर्ग्यूमेंट। कॉन्फर्म, ये हमारी एक वर्ब है और इसके पीछे हमने लगा दिया कॉन्फर्म के पीछे, तो हमारा कॉन्फर्मेशन यानी स्थायीकरण। अमेज हमारी वर्ब है तो हमने नाउन बना दिया, अमेज के आगे हमें एंटी लगा दिया, अमेजमेंट विस्मय। इस प्रकार से हमें नाउन के आगे सुफिक्स लगा करके हमें, सॉरी वर्ब के आगे सुफिक्स लगा करके हमें नाउन जो है बनाएंगे। कुछ आगे और देखते हैं। इंजॉय हमारा एक आगे वर्ड है इंजॉय, और इसके आगे हम जो है एम ई एन टी लगा देंगे तो इंजॉयमेंट हमारी नाउन बन गई है, इंजॉयमेंट। चौथा है कैलकुलेट। कैलकुलेट में हम जो है सुफिक्स जो है आगे लगाते हैं और एक नाउन बनाते हैं, तो कैलकुलेट के आगे हम जो आई ओ एन लगा देंगे तो कैलकुलेशन, गणना, ये हमारी नाउन होगी गणना। एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट के आगे आई ओ एन हमने लगा दिया तो एग्जीक्यूशन यानी क्रियान्वयन। सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट के आगे हमने आई ओ एन लगा दिया, सब्ट्रैक्शन घटाओ। इनहांस, इनहांस के आगे हमने एम ई एन टी लगा दिया, इनहांसमेंट वृद्धि। रिमेंबर है, रिमेंबर के आगे हमने आर ए रिमेंबर है तो ए एन सी ई लगा दिया, रिमेम्बरेंस यानी स्मरण। लाफ है, टी ई आर लगा दिया हमने, लाफ्टर हंसी। ऑक्यूपाई से हमने ऑक्यूपेशन बना दिया। इस प्रकार से हमने जो है ये वर्ब के आगे सुफिक्स लगा करके कुछ हमने नाउन बनाए हैं। इस प्रकार भी आप जो है ये बनाएं। नेक्स्ट आगे देखते हैं, मैच the following words, इन नीचे दिए सब दिए गए इनको मिलान करना है। Take from the link lesson with their meaning, और लेसन के जो मीनिंग के अकॉर्डिंग हमें जो है इनको मिलान करना है। तो हम देखते हैं थ्रिलर, पहला दिया गया थ्रिलर। थ्रिलर का मतलब रहस्य, तो इसको हम बी टेबल में आई के साथ मिलान करेंगे। ए नॉवल, प्ले और film with an exciting plot typically involving crime और स्पाइंग। थ्रिलर का मतलब होता है रहस्य, यानी एक नॉवल, प्ले, एक कोई नाटक और फिल्म या कोई फिल्म, एन एक्साइटिंग प्लेट, एक ऐसे भूखंड पर एक ऐसा इन्वॉल्विंग क्राइम और स्पाइंग, जहां पर जो है, अ, कुछ क्राइम को दर्शाता हुआ हो और कुछ रहस्य को दर्शाता हुआ हो, तो इसको जो है हम ऐसे इसको बोलेंगे स्पाइंग, मतलब जासूसी। दूसरा है इंट्रूडर। इंट्रूडर यानी बिना अधिकार के प्रवेश करने वाला, घुसड़ने वाला, अ, ऐसी जगह पर जाने वाला जहां कोई उसको, अ, उचित ही नहीं है जाने का, इंट्रूडर बोलेंगे, यानी बिना अधिकार के प्रवेश करने वाला। यानी ए पर्सन, बी से मिलान करेंगे, a person who goes somewhere, एक आदमी कोई व्यक्ति ऐसी जगह पर जाता है where they are not welcome, जहां उसका कोई जो है स्वागत ही नहीं है, कहां उसका जो है कोई औचित्य नहीं है। तीसरा है इनकॉन्शियबल, यानी अकल्पनीय, जिसकी कल्पना ही न की जा सके, तो इसको ए के साथ मिलान करेंगे, not able to be imagined, यानी अकल्पनीय, बिना कल्पना के, अकल्पनीय जिसकी कल्पना भी न की जा सके। चौथा है इनसैनिटी, यानी पागलपन। इनसैनिटी, इनसैनिटी यानी पागलपन, तो इसको जो हम, आ, मिलान कर देंगे इसका साथ जो है एच के साथ, serious mental illness, serious mental illness के साथ पागलपन, serious mental illness, mental illness यानी दिमागी रूप से जो पागलपन, इनसैनिटी, इनसैनिटी। पांचवा हमारा है एनकाउंटर, यानी, अ, मुठभेड़, यानी अनएक्सपेक्टेड और कैजुअल मीटिंग, अनएक्सपेक्टेड और कैजुअल मीटिंग के साथ मिलान कर देंगे। पांचवें को हम जो है, अ, जी के साथ जो है मिलान करेंगे। छठा हमारा इसके अंदर दिया गया है इम्ब्रेंस, यानी शर्मिंदा करना। इम्ब्रेंस का मतलब शर्मिंदा करना। कॉज टू फील अवेकवर्ड और असेम्ड, असेम्ड का मतलब ही सेम ही होता है, शर्मिंदा करना ही होता है। कॉज टू फील अवेकवर्ड और असेम्ड यानी शर्मिंदा होना।
सातवां इसमें दिया गया है स्लैम यानी प्रहार। स्लैम यानी प्रहार। इसका को जो हम जो है स्लैम को हम जो है मिलान करेंगे जे के साथ। To put down something with great force, प्रहार, एक तेजी से प्रहार करना, किसी पर ज़ोर डाल करके प्रहार करना। To put down something with great force यानी प्रहार। आठवां है रिडिकुलस यानी हास्यास्पद यानी फुलिश और अब्सर्ड। एफ के साथ मिलान कर देंगे, आठवें को एफ के साथ हम मिलान करेंगे। नौवां देखते हैं कंफर्म, कॉन्फर्मेशन। कॉन्फर्मेशन यानी द एक्शन ऑफ कंफर्मिंग, पक्का, स्थायीकरण, पक्का कोई हो, कंफर्मेशन। और दसवां हमारा है अमेज, हैरान करना, अचंभित होना, तो इसको हम डी के साथ मिलान करेंगे, एस्टोनिश। दसवें को डी के साथ मिलान कर देंगे, एस्टोनिश। इस प्रकार से हम जो है इनका जो है ये वर्ड है लिंक लिंक लेसन से, इनको जो है इनके साथ मिलान करेंगे। आगे देखते हैं dictionary practice. He turned round and found himself looking at a round faced meek looking man who now broke into the smile. यहाँ टर्न राउंड जो शब्द हैं, here means इसका मतलब है to move so that you face the opposite direction, यानी इसका मतलब है अपोजिट डायरेक्शन में होना, फेस का, चेहरे का। लुक अप डिक्शनरी, ये हमें डिक्शनरी को देखना है, and make a list of phrases which use turn, और हमें डिक्शनरी को देखना है और उन वर्ड्स की, उन फ्रेजेस की लिस्ट बनानी है जो टर्न के साथ यूज होते हैं। एग्जाम्पल के लिए टर्न अवे, टर्न्स ओवर, इस प्रकार से हमें जो है लिस्ट बनानी है। आगे हम जो अपनी ये वर्कबुक्स के अंदर देखेंगे और हमें जो है यहाँ कुछ वर्ड लिस्ट बनाने हैं, जैसे toss and turn, turn to account, turn on its head, one good turn, turn out, turn a nice penny. यानी टर्न के साथ जो, जो वर्ड यूज होते हैं, जो फ्रेजेस होते हैं, उनको हमें जो मुख्यतः यहाँ लिखने हैं, जो इसके अंदर जो मुख्यतः प्रयोग हुए हैं। At every turn, ill turn, turn the tide, turn down, turn up, turn around, इस प्रकार से जो है आ, कुछ जो है अन्य भी बना सकते हैं डिक्शनरी में देख करके। Turn up, turn round, turn sound, turn back, good turn, turn away from. Next देखते हैं, नेक्स्ट पेजेस के अंदर हम इस को देखते हैं, स्पीकिंग एंड राइटिंग।
स्पीकिंग एंड राइटिंग का अभ्यास करते हैं, बोलना और लिखना, राइटिंग कंपोजिशन, कंपोजिशन लिखना, पैराग्राफ का एक रूप देना। बच्चों इसको हम जो है चित्र को ध्यान से देखते हैं और देखते हैं इसके अंदर, चित्र के अंदर हमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है। वृद्ध व्यक्ति है, दो बच्चे हैं, अलमारी है, टेबल, चेयर, टेबल लैम्प, ये कुछ अन्य चीजें हमें जो है दिखाई दे रही हैं, इनको हमें ध्यान से देखना है। सीधा वो पिक्चर ऊपर जो तस्वीर दी गई इनको देखना है। राइट ए पैराग्राफ, एक पैराग्राफ लिखना है। When my grandfather, जब मेरे दादाजी क्या होते हैं, लॉस्ट खो जाते हैं, स्पेक्टेकल, स्पेक्टिकल्स, स्पेक्टिकल्स होता है चश्मा। You can use the words, आप इन शब्दों को प्रयोग करिए, given in the box below, जो ये बॉक्स के अंदर दिए गए इन शब्दों को प्रयोग करते हुए हमें कंपोजिशन लिखना है। और वर्ड हमारे दिए गए हैं, फोरहेड माथा होता है, स्पेक्टिकल चश्मा होता है, फॉरगेट भूलना होता है, सर्च ढूंढना, अंडर नीचे, अब ऊपर, एवरीबॉडी हर कोई, एंग्री नाराज, सडनली अचानक, लाफ मतलब हंसना। इस प्रकार से हम चित्र को देखना है और इन शब्दों को, इन वर्डों को प्रयोग करते हुए एक हमें कंपोजिशन का रूप, अ, देना है। तो हम स्टार्ट करते हैं। वन डे my grandfather, एक दिन क्या होता है कि मेरे दादाजी जो होते हैं, uh, one day my grandfather lost his spectacles, एक दिन मेरे दादाजी अपने चश्मे खो देते हैं। एंड एवरी वन, और हर कोई, हैड लुकिंग फॉर देम, हर कोई उनको ढूंढता है, अंडर the table, table के, टेबल के नीचे, अबव the table, मेज के ऊपर। तो यहाँ हमने अबो और अंडर का जैसे प्रयोग किया, आप भी कर सकते हैं। ऑन the shelf, अलमारी के अंदर, in, in the book rack, book, book जो बुक की रैक है किताबों वाली, इन उसमें ढूंढा, इन the drawers दराजों में ढूंढा, and even under the mattress, और जो है हमने चटाई मैट्रेस के अंदर भी, अ, नीचे भी उसको ढूंढा। बट लेकिन then my mother came in, तब मेरी माता जी अंदर आई, एंड he told him, और उसने उसको जो है बताया that, uh, they were on his forehead, हमने फोरहेड का इस्तेमाल किया यहाँ, देखिए फोरहेड का प्रयोग किया कि वो तो अपन उसके माथे पर हैं। एंड एवरीबॉडी, एवरीबॉडी का इस्तेमाल किया देखिए, और प्रत्येक गोट रियली एंग्री, और हर कोई जब नाराज हो गया, बट सडनली, और फिर जो अचानक बस्ट इनटू the laughter, सारे अचानक जो है उनकी जो है ये नाराजगी हंसी में बदल गई। तो इस प्रकार से हम चित्र को देखते हैं और ये कंपोजिशन जो हम जो है लिख सकते हैं। आप भी इसे जो है अपनी नोटबुक में लिखिए, बार-बार इसको जो है देखें। इस प्रकार से बच्चों हमने इस, अ, वर्कबुक के अंदर हमारे UNIT-4 के अंदर जो है ये लेसन की वीडियो हमने देखी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे ढंग से समझ में आ गई होगी। इसे आप अपनी, अ, नोटबुक में अवश्य करें। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे अपने दोस्तों में भी शेयर करिए। वीडियो आपने देखी इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं इसी आशा के साथ कि आपको ये अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।